Hello dear student, उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे और ठीक होंगे और अपनी पढ़ाई अच्छे से कर रहे होंगे। बहुत लोग बहुत परेशान हैं कि सी you set का एग्ज़ाम होगा इस बार BHU में या BHU खुद कंडक्ट कराएगा अपना MSC का एंट्रेंस। हम्म, तो देखिए नोटिफिकेशन हर जगह से तो आ रही है कि सी you set के थ्रू होगा एग्ज़ाम, बट BHU में ऐसा कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आ रही है। तो मैं आपको बीच में लटका के रखना चाहता हूँ। आप सब ऐसा भी मान सकते हैं कि सी you set के थ्रू भी होगा और BHU खुद से कराएगा। तो आपको अब क्या करना है, आपको अभी ऑफिशियल नोटिस नहीं आई, आप तो बैठ नहीं सकते हो ना कि अपना तैयारी भाई अभी सो लेते हैं दो तीन दिन, जब नोटिस आ जाएगी BHU की तरफ से तो हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो आपको ऐसा नहीं करना है। आप करिए क्या कि आप देख लीजिए कि सी you set के जो सिलेबस में जो चैप्टर है और BHU में जो, जैसे कि मैं कहूँ को तो जैसे जो बायोटेक है, मालिकुलर है, बायोकेमिस्ट्री है, ये सब तो मैचिंग मैचिंग है ना, ओवरलैपिंग है सिलेबस में, तो आप उसका तैयारी तो कर ही सकते हैं। तो बिना टेंशन लिए आप तैयारी कीजिए, BHU अपना कराता है या सी you set के थ्रू कराता है तो हो गया। आ, बात करते हैं कि सी you set के थ्रू होगा तो लोगों की बहुत ही हेडेक बना हुआ है कि Part A यानी General aptitude का क्वेश्चन कैसे सॉल्व करें। ओ बाबा, बहुत ही टेंशन है General aptitude को लेके लोगों में। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, स्क्रीन पे आपको कुछ दिखेगा नहीं, मैं आगे डिस्कस करूँगा तो स्क्रीन पे आपको दिखा दूँगा, ठीक है। आवाज़ सुनते रहिए, ठीक है। देखिए जो General aptitude मतलब होता है ना कि जनरल एबिलिटी, जनरल थिंकिंग, ठीक है, not a critical thinking, it's all about your general thinking. You are the human being, you are the student, okay, and इतने दिन से पढ़ते आए हो आप, तो आपको तो इतनी इतनी तो समझ है ही, इतनी तो समझ है ही कि आप क्वेश्चन को कर सकते हैं। अरे भाई, आकाश का रंग नीला क्यों होता है आपको तो पता ही होना चाहिए ना। आकाश का रंग नीला इसलिए होता है क्योंकि ब्लू लाइट का जो स्कैटरिंग होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है। पत्ती का रंग हरा क्यों दिखाई देता है भाई, उसमें क्लोरोफिल होता है। जनरल थिंकिंग तो आपको पता ही होनी चाहिए ना। पानी, पानी जो होता है, पानी का नल ठंडी में क्यों फट जाता है, क्योंकि जो होता है पानी जब बर्फ़ बनता है तो उसका क्या होता है, उसके घनत्व तो बढ़ता है, डेंसिटी बढ़ती है, तो ये सब चीज़ें बढ़ होता है, ठीक है। तो General aptitude से आपको जन डरने की ज़रूरत नहीं है। पच्चीस क्वेश्चन रहेगा, आप, आप इंसान है ना, अगर थोड़ा सा क्वेश्चन को देखेंगे तो ये सब आँखों का खेल होता है, जैसा कि थंबनेल में लिखा है मैंने, आँखों का खेल यानी आँखों का धोखा, आँखों का खेल। आपको क्वेश्चन सही से देखना है, बस क्वेश्चन देखिए, आपको ये बस देखेंगे ना बहुत सारी चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी। तो यहाँ पे मैं आपको लेके आया हूँ इस बार का जो गेट का एग्ज़ाम हुआ था और सी एस आई आर के एग्ज़ाम हुए थे, वहाँ पे भी General aptitude के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। गेट में भी आपको लगभग दस क्वेश्चन रहता है और सी एस आई आर में बीस क्वेश्चन में से पंद्रह करना होता है। गेट का थोड़ा कंफ्यूज हूँ, लेकिन यहाँ मैं कुछ क्वेश्चन लेके आया हूँ वहाँ से सिलेक्टेड, जो आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अ, बहुत लोग थे Botany से, जूलॉजी से, जो भी बायो साइंस से, Part A का क्वेश्चन नहीं किया सी एस I R में, वो कहे कि हम नहीं करेंगे। लेकिन मैं आपको दिखाता हूँ कुछ क्वेश्चन, जब मैं आपको बताऊंगा ना आपको भी एक थोड़ा कॉन्फिडेंस आएगा, इसलिए मैं आपको आया हूँ यहाँ बताने। चलिए शुरू करते हैं, क्वेश्चन देख लेते हैं। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, एक मिनट इसे रोटेट कर लेता हूँ नहीं तो आपको दिखाई नहीं देगा। हम्म, तो देखिए पहला क्वेश्चन है गेट का है क्वेश्चन वन मार्क के लिए, the movie was funny and I. तो देखिए मूवी वाज फनी, एक तो मूवी फनी थी और मैं क्या नहीं कर पाया, तो हंसने को रोकना, तो could not help laughing. तो आपको सिंपल सा यार, सिंपल सा बस टेंस के बारे में थोड़ा सा पता हो तो आप कर सकते हैं ना। Could not help laughing मतलब स्टॉप या हेल्प जो भी आप कर सकते हैं, अपने आप को हंसने से रोक नहीं पाया। तो सिंपल इसका सी आंसर हो गया, सिंपल है ना, कितना हो गया, एक नंबर मिल गया आपको। दूसरा क्वेश्चन देखिए, अब ये क्वेश्चन देख के आपको थोड़ा डर लगेगा कि यार इसमें क्या करिए, तो <laughs> मैथ का क्वेश्चन है, हमसे नहीं होगा ये। तो सिंपली आपको करना क्या है, X ratio Y ratio Z है और कुछ वैल्यू दिए गए हैं आपको। सिंपली अगर आप करना ही चाहते हैं ना, तो क्या करते पता है मैंने क्या किया था, ये वन बाई टू है तो इसको जीरो पॉइंट फाइव लिख सकते हैं, और थ्री में वन से फिर मतलब वन में थ्री से भाग दे देंगे कुछ वैल्यू आएगा, फोर में वन में फोर से दे देंगे कुछ जीरो पॉइंट टू फाइव आएगा। तो उसको फिर यहाँ X plus Y minus Z करके उसका वैल्यू लिखते हैं, फिर वाई कर दें, फिर वैसे करके निकाल के वन पॉइंट टू फाइव आ गया आंसर, हो गया सिंपली सॉल्व। क्या सोचने वाली बात है, यही General aptitude हो गया ना। फिर देखिए यहाँ एक क्वेश्चन है, थोड़ा मैं लाता हूँ, यही है, ठीक है। कह रहा है कि both numerator and denominator of three by four are increase by a positive integer. कह रहा है कि थ्री बाई फोर को मतलब थ्री में कुछ जोड़े फिर फोर में कुछ जोड़े तो कुछ आएगा वैल्यू। फिर कह रहा है कि पंद्रह बाई सत्रह में से मतलब दोनों में से पंद्रह में से वही वैल्यू घटाएं, पंद्रह में से और सत्रह में से तो वही हो, लेकिन इसका फ्रैक्शन हो मतलब हाफ आए, तो कौन सी वैल्यू होगी। तो देखिए तीन और चार में आपको वही चीज़ जोड़ना है और जो आप जोड़ रहे हैं पंद्रह और सत्रह में से वही चीज़ घटाना है और ये वैल्यू दुगनी रहेगी वो हाफ रहेगी, मतलब फ्रैक्शन बोल रहा है ना। तो आपको सिंपली आप जो जो ऑप्शन में वो वो करके देख सकते हैं। जैसे तीन में पहले एक जोड़िए चार आएगा, तो यहाँ पंद्रह है तो यहाँ से पंद्रह एक गया तो चौदह, चौदह आएगा, तो ये तो नहीं हो सकता। दो है, दो आप वहाँ देखिए दो, दो में तीन जोड़ेंगे पाँच आएगा, यहाँ दो घटाएंगे तेरह आएगा, तो नहीं होगा ना। फिर यहाँ तीन है, तीन में तीन जोड़ेंगे छः आएगा, फिर यहाँ तीन घटाएंगे बारह आएगा, माने कि सही है यही। फिर नीचे भी हम करके देख सकते हैं, चार में तीन जोड़ेंगे आपका सात आएगा, यहाँ पे, अ, तीन घटाएंगे चौदह, यानी कि हो गया ना दुगना दुगना, यहाँ छः का बारह, सात का चौदह। कितना सिंपल है ना। आपको लगता है बहुत कठिन है, आप नहीं कर पाओगे, भैया General aptitude कहाँ से पढ़े। भाई पढ़ने की ज़रूरत नहीं है General aptitude, General aptitude समझने वाली चीज़ है, आप थोड़ी से समझ जाएंगे, आप हर कुछ सॉल्व कर लेंगे।
अरे यार अपने आप को समझिए ना, आप सब कुछ कर सकते हैं। इतने दिन से पढ़ते आए हो, ट्वेल्व, दस, बारह, वो सब मम्मी मम्मी पूछती नहीं क्या कि ऐसा कौन सा चीज़ है जो, जैसे मैं क्वेश्चन पूछ दूँ <laughs> फनी टाइप का, ऐसा कौन सा चीज़ है जिसे आगे से भगवान ने बनाया और पीछे से इंसान ने बनाया? ये भी तो जनरल एबिलिटी वाली ही क्वेश्चन है। ऐसे ऐसे क्वेश्चन होते थे ना, हम लोग बचपन में होते थे तो बहुत लोग पूछते थे, बुझौलिया टाइप का कि ऐसा, ऐसा कौन सा चीज़ है, ऐसा कौन सा जगह है, जैसे ऐसा कौन सा शब्द है। एक और क्वेश्चन लो, ऐसा कौन सा शब्द है, तीन अक्षर का शब्द है जिसे आगे से पहला अक्षर काटने पे एक भगवान का नाम बनता है, दूसरा अक्षर काटने पे एक फल का नाम बनता है, तीसरा अक्षर काटने पे एक जिला का नाम बनता है। तो ये सब, यही सब तो है आपका जनरल एबिलिटी, General aptitude. चलिए <laughs> ये सब बात ना करके मैं आपको बता रहा हूँ कि General aptitude होता क्या है, ठीक है। आगे क्वेश्चन देखिए, ये कितना सिंपल क्वेश्चन था, गेट, गेट के इस बार में क्वेश्चन आया था, कह रहा है कि इसका मिरर इमेज कौन होगा। तो भाई यहाँ मिरर देखिए, यहाँ फीचर है, मैं पेंसिल का यूज कर सकता हूँ, एक मिनट। देखिए यहाँ मिरर है, ठीक है। अब मिरर है, मिरर के सामने रखेंगे, जानिए, जाने दीजिए, पेंसिल का यूज करूँगा तो गड़बड़ हो जाएगी। तो मिरर के सामने रख के बस आपको थोड़ा सा बस देखना है ना, यहाँ देखिए नीचे वाला जो ब्लैक वाला थोड़ा बर्फ़ी टाइप का दिख रहा है, अब इस साइड उल्टा बर्फ़ी टाइप का बनेगा ना, तो देखिए इसमें कौन कौन में है, देखिए बस ऑप्शन एक ए ही वहाँ सटीक, ए को लेकर ले जाके आपने विजुअल थिंकिंग से रखेंगे वहाँ ए को ले जाके, तो यही बनेगा ना, ए वाला ही ऑप्शन सही होगा ना। इसमें क्या सोचने वाली बात है, एक नंबर मिल गया फ्री का फिर से ना। यही तो General aptitude है, बस देखना है आपको, करना है, इतना सोचने वाली बात है ही नहीं। अब ये क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है कि लास्ट फ्यू ईयर्स में several new shop mall were open in city, मतलब लास्ट कुछ सालों में हमारे शहर में बहुत सारे मॉल ओपन हो गए। The total number of visitor in mall malls in impressive, मतलब जो विजिटर जाते थे मॉल्स में वो बहुत ही ज़्यादा जाते थे, मस्त जाते थे। However the total revenue generated through sales is shop is mall is generally low. कह रहा है कि एक बहुत सारे मॉल खुल रहे हैं, वहाँ पे बहुत लोग जाते भी हैं, लेकिन जो, जो इनकम हो रही है ना वो बहुत ही मतलब उतना नहीं अच्छा है, कम ही है, ठीक है, लो है। तो उसका रीज़न क्या हो सकता है भाई? इसका रीज़न तो यही है ना, जैसे आप डेली लाइफ से ऐसे जोड़ सकते हैं ना, जैसे कि आप गए, जैसे हमारे इधर एरिया में वी टू मॉल है, मॉल में जाते हैं, ऐसा तो होता नहीं कि हमेशा आप जाते हैं हर जगह तो शॉपिंग ही कर लेते हैं, नहीं करते हैं ना। ये सिंपल है, डेली लाइफ से आप जोड़ सकते हैं कि मतलब बहुत लोग जाते हैं मॉल में लेकिन सब लोग शॉपिंग नहीं करते। सिंपल ऐसा कोई देखिए है ऑप्शन में, पहला देखिए fewer people are visiting mall but spending more, ये तो हो नहीं सकता कि बहुत कम जाते हैं और बहुत खर्चा करते हैं, नहीं। लास्ट वाला देखिए fewer people are visiting the mall and not spending in, ये भी नहीं होगा। तो मोर पीपुल वाला देखिए, more, more people visiting the mall but not spending enough, यानी बी ऑप्शन सही है। ये तो डेली लाइफ से है ना, हो गया ना, ये दो नंबर का, दो नंबर मिल गया गेट में अगर जिसने किया होगा तो ऐसे ही हर जगह होगा। ये तो गेट और सी एस I level तो बहुत ज़्यादा, अब C U M S C entrance में तो कम ही आएगा ना, और लेवल General aptitude यार दिमाग सबका वैसा ही है, ठीक है, बस सोचने और समझने की थोड़ी सी फ़र्क होती है। ओके, अगले, अगला चलते हैं, देखते हैं। अब एक क्वेश्चन है, ये भी दो नंबर का था। Given below are two statement and four conclusion drawn based on the statement. तो इसके लिए वॉन डायग्राम पता नहीं क्या क्या बनाते हैं लोग, टीचर लोग बताते हैं, पढ़ाते हैं तो वन डायग्राम बनाओ, ये बनाओ, वो बताओ, लेकिन नहीं, क्या करना है, स्टेटमेंट वन दिया है कि सम सोप आर क्लीन, कह रहा है कि आ, कुछ साबुन जो है वो साफ़ है, और are clean object are wet, और कह रहा है कि जो जितने भी भीगे हुए ऑब्जेक्ट है, मतलब जितने भी साफ़ ऑब्जेक्ट हैं, जितने भी साफ़ सुथरे ऑब्जेक्ट हैं वो भीगे हुए हैं। तो अब कंक्लूजन वन देखिए, some clean object are soaps, some clean object are soap, तो यहाँ सम सोप आर क्लीन कह रहा है ना, तो बस आपको पढ़ना है और कंक्लूजन निकालना है कि क्या पहला ऑप्शन था, स्टेटमेंट था सम सोप आर क्लीन, तो यहाँ पे कंक्लूजन होना some clean object are soap, तो ये तो हो ही सकता है। No clean object is soap, नहीं, पहला का दूसरा कंडक्ट कंट्राडिक्टरी है तो नहीं होगा। Some wet object are soap, तो ये भी हो सकता है, वेट ऑब्जेक्ट सॉप हो सकता है। तो वन एंड थ्री, तो देखिए वन एंड थ्री कहाँ है, वन एंड थ्री डी हो जाएगा ऑप्शन में, हो गया ना, दो नंबर फिर से मिल गया, सिंपल। अगला देखते हैं। अब देखिए सी एस आई आर के मैं कुछ क्वेश्चन देख लेके आया हूँ, आप सबको बता देता हूँ। सी एस आई आर में भी General aptitude दो नंबर मिलता है। हाँ, जो क्वेश्चन मतलब सिंपल है मैं वही डिस्कस करूँगा और ज़्यादा इधर उधर जो है वो नहीं करूँगा। देखिए दूसरा क्वेश्चन कर ही सकते थे, ये मैं पीडीएफ कहीं से लिया हूँ, कॉपीराइट ना लगा दें <laughs> ठीक है, लगाएंगे तो वीडियो डिलीट कर दूंगा, डोंट वरी, तब तक आप लोग देख लेना। हम्म, तो दूसरा क्वेश्चन है, if a plant with green leaves is kept in dark room with only green light on, which of the following would be observe. तो कह रहा है कि ग्रीन पत्ती वाली लीव्स है, उसे उसे डार्क रूम में रखा जाता है, डार्क रूम में रखा जाता है जहाँ पे सिर्फ ग्रीन लाइट आती है और कोई लाइट नहीं। मान लीजिए कोई प्लांट है जिसकी ग्रीन लीफ है, उसको ग्रीन लाइट में रखोगे तो क्या होगा, हम्म, को क्या, क्या होगा? ऑप्शन देखिए, the plant appear brighter than the surrounding और डार्कर। तो देखिए ब्राइटर और डार्कर। अब देखिए जो जिस लाइट की दिखती है, जिस लाइट की दिखती है जो, अरे सिंपल सी चीज़ है ना, जो चीज़ जिस कलर की दिखती है वही तो, वही रोशनी हमारे ऊपर रिफ्लेक्ट होके हमारे आंखों के ऊपर पड़ती है। तो ग्रीन लाइट में होगा तो मतलब ग्रीन लाइट है तो ग्रीन, ग्रीन लीफ भी है, तो वो मतलब रिफ्लेक्ट करेगा ग्रीन लाइट को, तो वो ब्राइटर दिखेगा ना। अगर एब्जॉर्ब करता तो वो डार्क रहता, लेकिन जिस कलर की दिखती है मतलब वो रिफ्लेक्ट करती है, जो चीज़ जिस कलर की दिखती है उस कलर को वो रिफ्लेक्ट करती है। ये जनरल साइंस है, आपको पता होनी चाहिए। तो सिंपल सी बात है, वो प्लांट कैसा दिखेगा, वो ब्राइट दिखेगा क्योंकि वो रिफ्लेक्ट कर रहा है। डार्क अगर दिख, डार्क कब दिखेगा, जब वो एब्जॉर्ब करेगा। तो सिंपल है, दो नंबर का क्वेश्चन ये भी सिंपली सॉल्व हो गया। ये तीसरा क्वेश्चन मैथमेटिकल है, मैंने मतलब कर सकते हैं थोड़ा फार्मूला वार्मूला लगा के डेंसिटी वेंसिटी का, ओके छोड़िए उसे। अगला क्वेश्चन देखिए चौथा, a shopkeeper, shopkeeper purchase a product, मतलब सौ रुपये का, सिंपल आपको एक्सप्लेन करता हूँ, इंग्लिश इंग्लिश में नहीं जाते हैं। सौ रुपये कोई सामान खरीदता है और उसको मतलब दस परसेंट लाभ लेके बेच देता है, ठीक है।
और जो ख़रीदता है वो दस मतलब सौ रुपये का एक सौ मतलब मैंने सौ रुपये का कोई सामान लाया, दस परसेंट का लाभ लेके मैंने आपको दे दिया, फिर आपने दस परसेंट का हानि लेके मतलब लॉस लेके वो मुझे दे दिया, तो शॉप की मतलब मेरे को कितना पैसा मिला। सिंपल। अब ये भी कोई क्वेश्चन होता है, सिंपल सा कैलकुलेशन भाई आप करेंगे, ग्यारह रुपये इसका आंसर आएगा। सिंपल सा क्वेश्चन है यार, मतलब ये दो नंबर का। आप यही General aptitude होता है, आप डर रहे हो इस चीज़ को लेके। फिर देखिए यहाँ, ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये पांचवा छोड़ देते हैं, छठवां, पांचवा मतलब वो, वो थोड़ा वो प्रीमेशन एंड कॉम्बिनेशन पे आता है तो उसको छोड़ते हैं। आ, सिंपल ये है, आप थोड़ा सा पढ़ेंगे तो कर लेंगे। अगला छठवां क्वेश्चन देखिए कितना सिंपल है। What is the volume of soil in open pit of size two into two into ten. तो देखिए पिट की बात कर रहा है, गड्ढे की बात कर रहा है, तो कह रहा है कि एक गड्ढे में कितना सॉइल होगा। अब गड्ढा चाहे जितना बड़ा रहे भाई, हम्म, अब गड्ढा है, गड्ढा चाहे जितना बड़ा रहे, उसमें तो सॉइल अगर कोई रहेगा तो वो गड्ढा कहलाएगा नहीं। गड्ढे में कभी सॉइल हो सकता है? जैसे मैं कहूँ कि पीट, अरे पीट और गड्ढे, पीट मतलब गड्ढा होता है, गड्ढा में कोई सॉइल हो ही नहीं सकता, जीरो मीटर स्क्वायर हो, होगा इसका आंसर ना, सिंपल है। अगर उसमें सॉइल रहेगा तो पिट कैसे बनाएगा भाई? हम्म, कभी नहीं बनाएगा ना, नहीं, नहीं तो बहुत लोग इसका आंसर करेंगे टेन इंटू टू, दस दूना बीस दूना चालीस, चालीस मीटर क्यूब, तो वो तो पिट भर गया, वो तो पिट बना ही नहीं। सिंपल सा कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है, हो गया ना। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन दो नंबर के लिए। अब कह रहा है कि ये स्ट्रक्चर है, आपको ये स्ट्रक्चर बनाने के लिए फिगर वन से फिगर टू बनाने के लिए कितने बार रिप्लेस करना पड़ेगा कॉइन्स को, ये सब कॉइन्स है। तो देखिए पहला ऊपर वाला छोड़ देंगे तो नीचे वाला देखेंगे, तो नीचे वाला देखिए इधर लेफ्ट साइड का दो, राइट साइड का दो ऐसे नॉर्मल है, फिर एक ऊपर वाले को लाके इसके, इसके नीचे लटका देंगे, फिर बीच में का इधर कर देंगे, यानी दो मूवमेंट करेंगे तो ये ऐसा स्ट्रक्चर बन जाएगा। सिंपल क्वेश्चन है, आंखों का खेल, देखा क्वेश्चन सॉल्व हो गया ना। फिर ये स्टार्टिंग पॉइंट, ये तो एकदम सिंपल क्वेश्चन है, आपको बस पेंसिल लेना है, पेन लेना है, जैसे जैसे बोल रहा है जिधर जा रहा है, जैसे स्टार्टिंग पॉइंट, पॉइंट ए बनाना है, फिर वन मील साउथ, पॉइंट ए एक बीच में लेना है, फिर अपना डायरेक्शन देख लेना है, आपको मान लेना है कि इधर ईस्ट है, वेस्ट है, नॉर्थ है, साउथ है, फिर साउथ को ओर जाना है वन मील, फिर वन मील ईस्ट की ओर जाना है, फिर ऐसे ऐसे आपको जाएंगे तो आपको लास्ट में रहेगा नॉर्थ पोल पे आप पहुंच जाएंगे। सिंपल, आपको बस एक लाइन ही खींचनी है इधर उधर, कुछ करना नहीं है। दो नंबर मिल गया फ्री में का। फिर देखिए नवा question, there are two bucket, दो बाल्टी है A B, initially A has two litre of water, A में दो लीटर पानी था, बी खाली था। <laughs> दो लीटर ए में खाली था, बी खाली, दो लीटर ए में पानी था, बी खाली था, और एक घंटे में <clears throat> ठीक है एक लीटर पानी ए से बी में डाला जा रहा है, फिर उसका आधा लौटा दी जा रहा है। सिंपल सी बात है यार, एक मतलब एक लीटर डाल रहे हो फिर उसका आधा लौटा दे रहे हो हर एक घंटे में, तो कितना घंटा लगेगा खाली होने में बाल्टी ए को। पहले एक लीटर था तुम्हारे पास, एक लीटर पानी मतलब तुम्हारे पास बाल्टी में कितना पानी है, दो लीटर पानी है। तुम सबसे पहले एक लीटर पानी निकाल के बी में डाले, फिर बी का आधा लीटर पानी तुम ए में डाल दिए, तो तुम्हारा क्या हो गया, डेढ़ लीटर पानी बचा तुम्हारे ए में, आधा लीटर पानी बचा बी में, ठीक है। फिर एक घंटे बाद एक लीटर पानी निकाले, डाल दिए बी में, फिर बी से आधा लीटर लेके ए में डाल दिए, तो ए के पास एक लीटर, एक लीटर बी के पास, फिर तीसरे बार में एक लीटर पूरा डाल दिए, ठीक है, तीसरे घंटे में, तो तीन घंटा सिंपल आंसर। अरे यार कुछ नहीं करना है, बस आपको सोचना है, दिमाग बहुत तेज है, अगर आप सोचेंगे तो कर लेंगे, ठीक है। ये ट्रायंगल वायंगल वाला क्वेश्चन थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, तो ये सब करने में मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको कैसे स्ट्रेटेजी रखनी है क्वेश्चन सॉल्व करने। जरूरी नहीं है कि आप एग्जाम में सारे क्वेश्चन सॉल्व करके आओ, उसके लिए पढ़ना पड़ेगा। मैं आपको थोड़ा ट्रिक बता रहा था कि आपको डरना नहीं है, सिंपली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, तो इतना ही क्वेश्चन था। मतलब ये गेट और सी एस आई आर के देखिए इतना एडवांस लेवल के क्वेश्चन है, आ, <laughs> मतलब एडवांस ही बात करेंगे, एग्जाम एडवांस है तो क्वेश्चन भी क्वेश्चन लेकिन ए, मतलब जो नहीं करेगा उसके लिए एडवांस ही लगेगा, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ तो सिंपल ही वे में बताया, तो आपको शायद समझ में आया होगा कि कैसे स्ट्रेटेजी हमें रखनी है पार्ट ए के लिए, या कोई भी चीज़ है यार, डरना नहीं है कभी। हम्म, पढ़ते रहिए और मैं चलता हूँ, मिलूँगा जस्ट किसी और नेक्स्ट वीडियो में। बी मोटिवेटेड एंड <laughs> अच्छे से पढ़ाई करो बस सब, ओके।